हे गाइस प्रॉफेसर निती त्रेवेदी है एंड टोड़े वी गोईंग टो सी एक्सप्रेशन फोर लॉस ओफ एनरजी इन हैड्रोलिक जम्प तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते बट इससे पहले अगर आपने लास्ट वीडियो ना देखा हो हमने फाइंड किया एक्सप्र यानि जब कोई फ्लो जो सुपर क्रिटिकल फ्लो है यानि कि जो कोई फ्लो सुपर क्रिटिकल फ्लो है वो क्या होता है जब सब क्रिटिकल फ्लो में कंवर्ट होता है और यू कें से सुपर क्रिटिकल फ्लो यानि क्या होता है दो फ्लो वीथ हाई वेलोसिटी अफ्लो वीथ high velocity and less depth यानि कि shallow water होगा और यहां सब critical में क्या होगा high depth high depth and less velocity high depth and less velocity तो जब transition होता है यानि यह जो थी वो हमने ली थी it is length of jump फिर यहां हमने देखा it is a height of jump समझ में आ रहा है अभी क्या होता है कि जब flow convert होता है super critical से sub critical में तब क्या generate होता है तब generate होती है addys or you can say turbulence generate होता है addys and turbulence generate होता है क्यों होता है क्योंकि जब यह flow है super critical flow यानि उसमें high velocity is greater than critical velocity यानि जब कोई flow full speed से क्या होगा जब कम velocity वाले सब critical flow से मिलेगा यानि क्या होगा यहां पर turbulent और addys generate होगी और उससे क्या होगा water level increase होगा जिसे हम hydraulic jump बोलते हैं अब hydraulic jump में होता क्या है जो kinetic energy होती है water की वो potential energy में convert होती है यानि कि क्या होता है dissipation होता है excess energy का जो water की ज्यादा energy उसको क्या करती है dissipate करती है और बचो क्या होता है जो जब भी energy extract होती है वो generally in form of heat of energy होती है तो हमने यह देखा था तो यह सारा concept है कि इस तरह से क्या होता है बचो इसमें energy loss होता है what is the loss of energy loss of energy is the difference between specific energy before and after hydraulic jump और आगे हमने देखा है specific energy होती है y plus v square by 2g तो हम लिख देते e1 के लिए होगी y1 plus v1 square by 2g minus लिखना ना भूले और bracket में लिखे y2 plus v2 square by 2g अभी मैंने कुछ ने किया bracket को निकाल दिया यानि हो गया y1 plus v1 square by 2g और अब ध्यान रखना है यह हो गया minus y2 और यह हो जाएगा plus और minus मिला के minus v2 square by 2g v2 square by 2g समझ भी मैंने कुछ ने किया यह दोनों को इस सेड लिया और यह दोनों को इस सेड यानि मैंने लिया v1 square by 2g minus v2 square by 2g अब मैंने खास यहां ध्यान रखना है कि minus को common लिया है अगर यहां से minus लेगे तो यह minus y2 था और अब हो जाएगा plus यानि यह y2 और यह हो गया यह प्लस है तो यह हो गया minus depth y यानि b into y now q by b क्या होता है discharge पर unit width क्या होता है discharge पर unit width यानि यह हो गया small q by y यानि हमें मिला v equal to q by y समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है तो अगर मैं इसको बोलू for before jump यानि v1 equal to होगा q by y1 similarly v2 equal to होगा q by y2 दोनों की value इसको रग इसमें रग देशे equation में यानि हो गया यह v1 equal to q by y1 बट यहां है square यानि होगा q square by y1 square और 2g तो already था यह लिखना ना बुले minus इसमें भी क्या होगा v2 equal to q by y2 उसका square करें तो हो गया q square by y2 square और 2g अल्रेडी था वो भी लिखना ना बुले minus यह तो as it is y2 minus y1 समझ में आ रहा है अभी मैंने क्या करना इन दोनों में से q square by 2g common निकालो यानि क्या कर दिया मैंने e l energy loss q square by 2g common यानि क्या बचेगा 1 upon y1 square minus 1 upon y2 square minus y2 minus y1 अभी मैं कुछ नहीं करूगी इसको simplify करूँगी इसको simplify करें तो क्या होगा cross multiplication y2 square minus y1 square upon y1 y2 तो वही मैंने यहां किया q square by 2g by 2 square minus y1 square upon y1 square y2 square minus y as it is अभी अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा होगा तो यह नहीं पता चलेगा हमने क्या किया था मैंने आपको बोला था जब हम high top जब हम find कर रहे थे जो हमें मिला था equation number 4 मैंने बोला था कि यह आगे use होने वाला है तो यह वही equation है जहां हमने derive किया था q square equal to g y1 y2 unto y2 plus y1 by 2 तो यह equation हमने वहां से लिया है तो वो वीडियो ज़रूर से देखना है उसकी link भे मैंने description में दी है अब ही जल्दी से q square की जगा यह value लिख दीजे यानि q square की जगा मैंने लिख दिया g y1 y2 y2 plus y1 by 2 और 2g तो था अल्रेटी यह भी थे y2 minus y1 square यानि यह हुआ a minus b sorry a square minus b square यह क्या हुआ a square minus b square यानि यह होता है a minus b a plus b तो इसी तरह से यह क्या हुआ y2 square minus y1 square क्या होगा y2 minus y1 और y2 plus y1 समझ मैं और नीचे तो यह रहेगा और यह भी as it is रहेगा अब मैंने क्या किया यहां से जी जी कैंसल किया एक y1 y2 यहां से कैंसल किया तो अब क्या बचेगा यह y2 plus y1 और यहां भी y2 plus y1 यानि दोनों क्या हुए square y2 plus y1 whole square और नीचे 2 2 जा 4 और एक y1 y2 ब आ रहा है अभी मुझे क्या दिख रहे है दोनों में से y2 minus y1 common दिख रहे है तो चलो चल्दी से निकाल ले यहांनि y2 minus y1 common बड़ा सा bracket करें अब क्या बचेगा y2 plus y1 square 4 y1 y2 minus 1 minus 1 यह 1 लिखना ना पुले क्योंकि हमने यह common निकाल दिया अभी कुछ नहीं करना क्या होगा य यानि यह as it is y2 plus y1 square यानि यह हुआ a plus b whole square यानि a square plus 2ab plus b square उसी तरह से यहां होगा y2 square plus 2y1 y2 plus y1 square और इस से multiply होगा cross यानि minus 4y1 y2 और सारे के denominator में आएगा 4y1 y2 bracket close कर दीजे अभी मैंने क्या करना है इसको solve करना है यह है plus 2 और यह है minus 4 यानि हुआ minus 2 y2 square minus 2y1 y2 plus y1 square upon 4y1 y2 अगर हमारे पास हो s square minus 2ab plus b square यानि क्या होता है a minus b whole square तो यह वही हुआ y2 minus y1 square और यह तो already था ही बार y2 minus y1 नीचे 4y1 y2 लिखना ना भूले यानि यह क्या हो गया energy loss का हमें equation मिल चुका है energy loss equal to y2 minus y1 cube 4y1 y2 यह sum में भी काफी बार पूछा जाता है तो यह energy loss हो चुका है I hope आपको यह जो पूरा वीडियो है समझ में आया अच्छे से वीडियो को like करे, share करे and subscribe करना ना भूले